हेलो एवरीवन, राधे राधे, जय श्री कृष्ण सभी को। तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Naukri Aspirant में। हम आपके लाए हैं GK booster score dot series, जिसमें क्लास 17 को आज हम डिस्कस करेंगे। अगर इससे पहले की क्लास नहीं देखी है तो ज़रूर देख लेना, ये सभी क्लास आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। आपके आने वाले एग्जाम जैसे कि SSC CHSL का हुआ, रेलवे का हुआ, एमटीएस का हुआ, हर एग्जाम के लिए ये क्लासें काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो इन सभी क्लासों को अच्छे से ज़रूर देख लेना फ्रेंड्स। इस क्लास में हम पिछली परीक्षा में पूछे गए इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। पीडीएफ्स और नोट्स के लिए आप हमारे वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. तो चलो शुरू करते हैं हम आज की क्लास को। क्लास को शुरू करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना दोस्तों। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे मीठे पानी की झील है। तो कौन सी है भारत की सबसे मीठे पानी की झील? तो हमारी झील है मीठे पानी की वुलर झील, आंसर डी हो जाएगा, जो कि जम्मू कश्मीर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 द्वारा निम्नलिखित में से किस अधिकार की गारंटी दी गई है? तो अनुच्छेद 25 के द्वारा निम्नलिखित किस अधिकार की गारंटी दी गई है भारत के संविधान में? तो इसमें दी गई है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार की गारंटी दी गई है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 के द्वारा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार गारंटी दी गई इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जल निकाय उत्तर में अंडमान और दक्षिण में निकोबार को अलग करता है? तो कौन सा जल निकाय करता है अंडमान और दक्षिण में निकोबार को अलग? तो वो है 10 डिग्री चैनल करता है अंडमान और निकोबार को अलग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मौर्य शासक ने कलिंग पर विजय प्राप्त की? तो किस मौर्य शासक ने की थी कलिंग पर विजय प्राप्त? तो इसका आंसर है ए, अशोक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्ट्रेट ड्राइव शब्द निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो किस खेल से संबंधित है ये स्ट्रेट ड्राइव शब्द? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, क्रिकेट से। क्रिकेट खेल से संबंधित है स्ट्रेट ड्राइव शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस कार्बनिक यौगिक में बादाम की सुखद सुगंध होती है जिसका उपयोग आमतौर पर चॉकलेट और बेक किए गए सामानों में बादाम का स्वाद प्रदान करने के लिए किया जाता है? तो किस कार्बनिक यौगिक में होते हैं बादाम की सुगंध, बताइए। तो इसका तो इसका आंसर हो जाएगा बी, बेंजाल्डिहाइड। बेंजाल्डिहाइड एक कार्बनिक यौगिक है जिसमें बादाम की सुगंध होती है, जिसका उपयोग चॉकलेट और बेक में बादाम का स्वाद प्रदान करने के लिए किया जाता है इसका उपयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निवल राष्ट्रीय उत्पाद क्या होता है? क्या होता है नेट नेशनल प्रोडक्ट? तो ये होता है सकल राष्ट्रीय उत्पाद और मूल्यह्रास का अंतर निवल राष्ट्रीय उत्पाद कहलाता है। आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिख बंदी छोड़ बनाए मनाए जाने वाले दिवस इनमें से किन हिंदू त्यौहार के साथ सुमेलित है? तो किस हिंदू त्यौहार के साथ सुमेलित है ये सिख बंदी छोड़ मनाई? तो ये संबंधित है दिवाली से। आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पी एल 480 योजना के तहत भारत किस देश में गेहूं आयात करता है? तो किस देश से गेहूं आयात करता था भारत? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, अमेरिका देश से। पी एल 480 योजना के तहत भारत अमेरिका देश से गेहूं आयात करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में जायद के मौसम में कौन सी फसल उगाई जाती है? तो कौन सी फसल उगाई जाती है जायद के मौसम में? तो वो उगाई जाती है खीरा, ककड़ी, तोरू, तरबूज, ये सब जायद फसलें जो जायद के मौसम में उगाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कला क्षेत्र शैली किस भारतीय शास्त्रीय नर्तक शैली से संबंधित है? तो कला क्षेत्र जो शैली वो किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? तो संबंधित है भरतनाट्यम से। आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और किस स्थान पर हुआ था? तो कब और किस स्थान पर हुआ था ये? तो ये हुआ था 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर, अमृतसर में हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मश्री पुरस्कार विजेता वी सत्यनारायण शर्मा को निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली के लिए मान्यता दी गई है? तो किस नृत्य शैली के लिए मान्यता दी गई है वी सत्यनारायण शर्मा को? तो इनको ये ऊपर दी गई है कुचिपुड़ी नृत्य शैली के लिए। आंसर डी है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल के निम्नलिखित में से किस शहर में Indian citizen association of Nepal की शाखा नहीं है? तो किस शहर में नहीं है? नेपाल में Indian citizen association of Nepal की शाखा नहीं है। तो नेपाल की शाखा नहीं है ललितपुर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्व प्रशासन को न्यायिक प्रशासन से अलग करने के लिए प्रशासनिक संहिता किसने डिजाइन की? तो किसने डिजाइन की है ये प्रशासनिक संहिता? तो ये डिजाइन की है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की है। आंसर भी हो जाएगा। राजस्व प्रशासन को न्यायिक प्रशासन अलग करने के लिए जो प्रशासन संहिता डिजाइन की है वो किसने की है? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों के कितने समूह हैं? तो भारत के संविधान भाग तीन में मौलिक अधिकार कितने समूह हैं? तो उनमें समूह है छः। आंसर भी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? तो भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य था कृषि का विकास करना। आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे लंबी झील है? तो कौन सी है जो भारत की सबसे लंबी झील है? तो वो झील है वेम्बनाड झील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो किस वर्ष में किया गया था भारतीय ओलंपिक संघ का गठन? तो इसका गठन किया गया था 1927 में। आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पहला पैरा ओलंपिक खेल खालिस्तान में आयोजित किया गया था। तो कहाँ पर आयोजित किया गया था पहला पैरा ओलंपिक खेल? तो ये आयोजित किया गया था रोम में, इटली के रोम में किया गया था। किसी भी एग्जाम की तैयारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं फ्रेंड्स। हमारे, हमारी विजिट वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. Free P D Fs और नोट्स के लिए गूगल प्ले स्टोर पर जाकर नौकरी एस्पिरेंट ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ यहाँ पर आपको सभी प्रकार के नोट्स और पीडीएफ उपलब्ध हो जाएंगे। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हर एग्ज़ाम के नोट्स पीडीएफ्स यहाँ पर उपलब्ध हो जाएंगे। अगर आप सब्जेक्ट वाइज भी तैयारी कर रहे हैं तो आपको हर सब्जेक्ट के हिस्ट्री, पॉलिटिकल, ज्योग्राफी सभी के नोट्स मिलेंगे यहाँ पर आपको। स्टेट वाइज भी आपको हर नोट्स और पीडीएफ उपलब्ध होगी यहाँ पर। तो आप हमारी इस ऐप पर ये सभी पीडीएफ्स और नोट्स उपलब्ध कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में अनुसूचित सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में से एक नहीं है? तो कौन है जो भारत के सार्वजनिक बैंकों में से नहीं है? तो वो है बंधन बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा पर एक व्यापक प्रशासन जिसे वुड्स डिस्पैच ऑन एजुकेशन कहा जाता है कब भेजा गया था? तो कब भेजा गया था ये वुड्स डिस्पैच ऑन एजुकेशन? अट्ठारह सौ चौवन में। आंसर भी हो जाएगा अट्ठारह सौ चौवन में भेजा गया था ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली पेट्रोकेमिकल कंपनी कौन सी थी? तो कौन सी थी भारत की पहली पेट्रोकेमिकल कंपनी? तो वो थी इंडियन पेट्रोकेमिकल्स कॉरपोरेशन लिमिटेड, जो भारत की पहली पेट्रोकेमिकल कंपनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पद्म भूषण पुरस्कार विजेता अलारमेल वल्ली जो भरतनाट्यम के लिए प्रसिद्ध है, निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली के प्रतिपादक भी हैं? तो किस नृत्य के प्रतिपादक हैं ये अलारमेल वल्ली? भरतनाट्यम के लिए तो है ही प्रसिद्ध, इसके अलावा किस और नृत्य शैली से प्रतिपादित है ये? तो ये है ओडिसी नृत्य शैली से प्रतिपादित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1808 में किसके कार्य ने यह भौतिक चित्र प्रदान किया कि दो या दो से अधिक विभिन्न प्रकार के परमाणु के संयोजन से यौगिक कैसे बनते हैं? तो किसने किया ये संयोजन कि दो या दो से अधिक विभिन्न प्रकार के परमाणु के संयोजन से यौगिक कैसे बनते हैं? तो ये बताया था जॉन डाल्टन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सर्वोच्च न्यायालय की सहायक शक्तियों के लिए प्रावधान कर सकता है? तो कौन कर सकता है सहायक शक्तियों के लिए प्रावधान? तो वो है भारत की संसद कर सकती है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुणा साईराम, टी एम कृष्णा और गायत्री गिरीश संगीत की किस विद्या से जुड़े हैं? तो किस विद्या से जुड़े हैं ये? कर्नाटक संगीत विद्या से जुड़े हुए हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथक तीन अलग अलग रूपों में पाया जाता है जिन्हें घराना कहा जाता है, जिनका नाम उन शहरों के नाम पर रखा गया है जहां कथक नृत्य परंपरा विकसित हुई थी। उन तीन शहरों के नाम बताइए। तो कौन, कौन से हैं वो तीन शहर जहां पर कथक नृत्य परंपरा विकसित हुई थी? तो वो तीन शहर है जयपुर, बनारस और लखनऊ। इन तीनों शहरों में कथक नृत्य की परंपरा विकसित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विशेष पोषक स्तर पर खड़ी फसल को कैसे मापा जाता है? तो कैसे मापा जाता है विशेष पोषक स्तर पर खड़ी फसल को? तो उसको मापते हैं जैव भार के रूप में। आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19वीं सदी की शुरुआत में किसने प्रदर्शित किया कि चौदह आकाशीय जालक या अंतराल में बिंदुओं की नियमित रूप से दोहराई जाने वाली व्यवस्थाएं हैं जो सममिति और ज्यामिति से भिन्न है? तो किसने प्रदर्शित किया था ये बताइए।
तो इसका राइट आंसर है ए, ऑगस्टे ब्रावेस ने। ऑगस्टे ब्रावेस ने उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में यह प्रदर्शित किया कि चौदह आकाशीय जालक या अंतराल में बिंदु के नियमित रूप से दोहराई जाने वाली व्यवस्था जिसको समिति या ज्यामिति से भिन्न है ये। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, साथ ही कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी आपको। क्वेश्चन है कि आनेर, पंजारा, वागुर किस नदी की सहायक नदियां है? तो किसकी सहायक नदी है ये? तो ये सहायक नदी है तापी की। आंसर सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करसोन दास मुलजी दादोबा पांडुरंग खालिस्तान से जुड़े थे, जिन्होंने जाति व्यवस्था जैसी बुराई के खिलाफ काम किया और विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहित किया। तो किससे जुड़े हुए थे ये? तो ये जुड़े हुए थे परमहंस मंडली से। परमहंस मंडली से जुड़े हुए थे करसोन दास मुलजी और दादोबा पांडुरंग, जिन्होंने जाति व्यवस्था जैसी बुराइयों को अंत किया और विधवा के पुनर्विवाह को प्रोत्साहित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्यों की मुख्य सामाजिक इकाई थी। तो आर्यों की जो मुख्य सामाजिक इकाई थी वो क्या थी? जन थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बहमनी सल्तनत का संस्थापक था जिसने सिंहासन पर बैठने के बाद बहमन शाह की उपाधि धारण की? तो कौन था बहमनी सल्तनत का संस्थापक? तो वो था अलाउद्दीन हसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान व्यय और खालिस्तान प्राप्ति सरकार बजट द्वारा दर्शाई जाती है। तो किसके द्वारा दर्शाई जाती है ये सरकारी बजट? तो ये दर्शाई जाती है अनुमानित व्यय और अनुमानित प्राप्ति प्राप्तियां सरकारी बजट के द्वारा दर्शाई जाती है। आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1955 में खोजे गए एक धात्विक रेडियोधर्मी प्राय यूरेनियम प्राय यूरेनियम तत्व का नाम क्या है जिसका एक्टिनाइड श्रृंखला में परमाणु क्रमांक 101 है? तो क्या नाम है इस तत्व का जो 1955 में खोजा गया था? तो इसका नाम है मेंडेलीवियम। मेंडेलीवियम है जो 1955 में खोजा गया था। एक धात्विक रेडियोधर्मी प्राय यूरेनियम तत्व है जिसका परमाणु क्रमांक क्या है? 101। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खालिस्तान के भंडार मुख्य तमिलनाडु के नवेली में स्थित है। तो किसके भंडार तमिलनाडु के नवेली में स्थित है? तो वो है ली लिग्नाइट कोयले के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वेद में दास राग युद्ध, जैसे कि दस राजाओं का युद्ध का उल्लेख है? तो किस वेद में है ये? ऋग्वेद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में कृषि श्रमिकों का प्रतिशत कितना है? तो 2011 की जनगणना में भारत में कृषि श्रमिकों का प्रतिशत है चौवन पॉइंट छः परसेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत में दाग और हुलिया और सैनिकों को नगद भुगतान की व्यवस्था किसने शुरू की थी? तो किसने शुरू की थी ये व्यवस्था? तो ये शुरू की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। आंसर ये हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की क्लास? कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। पीडीएफ्स और नोट्स के लिए भी आप हमारे वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. Thank you friends, bye bye, Radhe Radhe.